हेलो बच्चों, welcome to this amazing platform of PhysicsWallah. This is Nancy Della and today we will discuss the second lecture of biotechnology and its application. Last lecture के अंदर हमने क्या किया था, एक बार हम क्विक रिकैप करते हैं। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने देखा था कि Biotechnology क्या क्या एप्लीकेशन है एग्रीकल्चर के अंदर, और हमें एक बहुत अच्छा सा खूबसूरत सा एग्जाम्पल हमने पढ़ा था बीटी कॉटन के बारे में, किस तरीके से हम इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट बनाते हैं। Biotechnology की एक बहुत खूबसूरत सी एप्लीकेशन के बारे में पढ़ा था। आज हम वही एप्लीकेशन को कंटिन्यू करेंगे और Biotechnology की एप्लीकेशन देखेंगे एग्रीकल्चर के अंदर कि किस तरीके से हम पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट बनाते हैं। Golden rice के बारे में पढ़ेंगे और कुछ एक दो और एग्जाम्पल हम करने वाले हैं। तो चलिए हम अपना लेक्चर शुरू करते हैं। उससे पहले I hope आप अच्छे अच्छे नोट्स बना रहे होंगे और नोट्स को रिवाइज कर रहे होंगे, क्योंकि रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। जितना ज़्यादा आप रिवीजन करोगे उतना ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस आएगा और आप पेपर के अंदर और उतना अच्छा करोगे। जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे ज़रूर से ज़रूर आपको उस चीज़ का रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं अपना लेक्चर और एक बार हम ये देख लेते हैं कि आ, हमारा आज का टॉपिक क्या होगा। और स्टूडेंट्स आपको थोड़ा सा you have to bear with my voice क्योंकि थोड़ा सा गला खराब है, ठीक है, लेकिन हम अपना लेक्चर बहुत अच्छे से करेंगे। तो आज का जो हमारा जो टॉपिक होने वाला है वो golden rice होने वाला है, ठीक है। Golden rice के बारे में हम पढ़ेंगे, ब्लड सकिंग लीच के बारे में पढ़ेंगे और rna interference के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि किस तरीके से हम पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट बनाते हैं। rna interference technique का यूज करके हम सारी की सारी चीजें बहुत अच्छे से देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना प्यारा सा लेक्चर। और देखो एग्रीकल्चर की हम एप्लीकेशन ही पढ़ रहे थे लास्ट लेक्चर के अंदर। हमने एग्रीकल्चर Biotechnology की जो Biotechnology की एप्लीकेशन पढ़ी थी हमने एग्रीकल्चर के अंदर, बीटी कॉटन के बारे में बहुत अच्छे से हमने पढ़ाई की थी और बीटी कॉटन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो कुछ ही टॉपिक्स है इसके अंदर Biotechnology And Its Application के अंदर। एक तो हो गया आपका बीटी कॉटन, दूसरा हो गया आपका पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट जो आज हम पढ़ लेंगे, ठीक है, जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन और जीन थेरेपी के बारे में पढ़ेंगे। कुछ सिलेक्टेड से ही टॉपिक है, ठीक है। तो जो Biotechnology है वो एक कॉन्सेप्चुअल से यूनिट है डेफिनेटली, लेकिन हाँ क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं क्योंकि लास्ट आप अगर आप नीट का एग्जाम की भी अगर बात करो तो नीट के एग्जाम में भी लास्ट ईयर बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे, ठीक है। और हाँ आपके बोर्ड्स के एग्जाम के लिए तो डेफिनेटली ये यूनिट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार चीज़ें आपको समझ में आ गई ना, एक बार आपको प्रोसेसर समझ में आ गया तो आपको आपको मतलब थोड़ा सा माइंड इतना ओपन हो जाएगा। अब एक बार आपको एप्लीकेशन समझ में आ गई, इसका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि Biotechnology का किस तरीके से हमने यूज किया है, ठीक है, ताकि Biotechnology की मदद से हमने ऐसे ऐसी चीजें बनाई हैं जो हमारे ह्यूमन वेलफेयर के लिए जरूरी है, ठीक है, क्योंकि यूरोपियन फेडरेशन ऑफ Biotechnology ने तो डेफिनेशन ही यही दी थी, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले एक हमने बीटी कॉटन हमने पढ़ लिया था। आज हम जो करेंगे अभी उसको उसका पॉइंट डालो बच्चे, वो है golden rice, ठीक है। हम बात करेंगे golden rice के बारे में।
देखो नॉर्मल राइस की अगर मैं बात करूं तो नॉर्मल राइस के अंदर विटामिन ए तो नहीं होता, इतना तो आपको पता है, ठीक है। तो साइंटिस्ट ने क्या किया, साइंटिस्ट ने एक बीटा कैरोटीन प्रोड्यूसिंग जीन को एक्सट्रैक्ट किया। अभी जो बीटा कैरोटीन जीन है ना, ये क्या होता है, बीटा कैरोटीन जीन यही प्रीकर्सर होता है विटामिन ए का, यानी कि बीटा कैरोटीन जीन ही क्या बनाएगा, विटामिन ए बनाएगा। ऑलराइट, अब साइंटिस्ट ने क्या किया, साइंटिस्ट ने उन प्लांट से इस जीन को एक्सट्रैक्ट कर लिया जो कि रिच है विटामिन ए के अंदर। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं डैफोडिल की, या फिर अगर मैं बात करूं कैरेट की, दोनों के अंदर विटामिन ए रिच होते हैं दोनों के दोनों, ठीक है। तो साइंटिस्ट ने क्या किया कि बीटा कैरोटीन प्रोड्यूसिंग जीन को एक्सट्रैक्ट कर लिया और किसके अंदर डाल दिया, ओराइजा, यानी कि ओराइजा स्टाविया के अंदर डाल दिया, यानी कि राइस के अंदर डाल दिया। अब ये राइस है, राइस के अंदर किसी दूसरी स्पीशीज का जीन है, दूसरे स्पीशीज का डीएनए है, इसका मतलब क्या है, ये जो राइस अब क्या हो गया, ट्रांसजेनिक राइस हो गया, ठीक है। अब इसके लिए वेक्टर का तो यूज होगा ही, और जो वेक्टर है वो कौन सा होगा, TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens. तो सिंपल सी बात है, यानी कि पहले राइस है, सिंपल सा राइस है, ठीक है। ये जो राइस है इसके अंदर विटामिन ए नहीं है। अब इसका हमने मॉडिफिकेशन करना है, किसका यूज करके, भैया जो Biotechnology हमने इतनी पढ़ी है उसी का यूज कर लेते हैं ना। अब इतनी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस हमने पढ़ी है, इसका यूज करेंगे और देखेंगे हमारे लिए क्या फायदा है। तो साइंटिस्ट ने क्या किया, इस राइस के पास जिसके पास विटामिन ए नहीं है, हम इसको विटामिन ए रिच बनाएंगे। अब साइंटिस्ट ने सोचा यार ऐसे कैसे करोगे, ये तो कैसे पॉसिबल है, पॉसिबल है ना, Biotechnology बोलेगी अरे मुझे तो याद करो, इतनी इतनी दिन से आप Biotechnology पढ़ रहे हो, मेरा काम कब आएगा, कम से कम मेरा तो यूज लो। तो साइंटिस्ट ने बोला ये तो बात सही है। अब इधर था डैफोडिल, इधर था कैरेट, दोनों कह रहे थे हम दोनों विटामिन ए रिच है, हम आपके कुछ काम आएंगे या नहीं आएंगे? वो बोलते हैं हाँ हाँ तो मैं भी काम नहीं लेंगे। कैसे लेंगे, इसका beta carotene producing gene, beta carotene producing gene क्यों लिया, क्योंकि यही तो क्या है, प्रीकर्सर है, प्रो विटामिन ए बोलते हैं बीटा कैरोटीन को, क्योंकि ये प्रीकर्सर है विटामिन ए का, यही आगे चल के क्या बनाएगा, विटामिन ए। तो चलो ठीक है, डैफोडिल लिया, डैफोडिल से बीटा कैरोटीन प्रोड्यूसिंग जीन को उठाया, एग्रोबैक्टीरियम की मदद से, टीआई प्लाज्मिड ऑफ एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन की मदद से ये किसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया, राइस के अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया। अब ये जो राइस है इसके पास कौन सा जीन आ गया है, बीटा कैरोटीन प्रोड्यूसिंग जीन आ गया है। अब ये क्या बनाएगा, ये बनाएगा विटामिन ए। तो जो नॉर्मल जो राइस था अब क्या हो गया, वो येलोइश कलर का हो गया। येलोइश कलर का क्यों, गोल्डन क्यों बोलते हैं बच्चे इसको, गोल्डन इसलिए बोलते हैं क्योंकि जो बीटा कैरोटीन का जो कलर है वो किस तरीके का होता है, वो येलोइश कलर का होता है, ठीक है। किस कलर का होता है, येलोइश कलर का होता है। तो इस तरीके से हम न्यूट्रिएंट जो न्यूट्रिशियस जो वैल्यू है जो वो बढ़ा दी किसकी, राइस की, ठीक है। तो ये किसकी एप्लीकेशन हुई है, एग्रीकल्चर की एप्लीकेशन हुई, किसकी मदद से किया हमने, Biotechnology की मदद से किया। क्या ये बात समझ में आई, क्या ये बात समझ में आई? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाली चीज। चलो ठीक है, एक बार हम इसको लिख लेते हैं कि golden rice में एक्चुअली चीजें किस तरीके से हमने की है, ठीक है। तो golden rice देखो यहाँ पर क्या हुआ कि beta carotene, beta carotene producing gene, beta carotene producing gene extract from, extract from daffodil, ठीक है, ये डैफोडिल से एक्सट्रैक्ट किया। और बच्चे यही क्या है हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है, यही क्या है हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है, यही क्या है आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है। अब ये जो बीटा कैरोटीन प्रोड्यूसिंग जीन है बच्चे, ये किसके अंदर, आ, किसकी मदद से, TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens, TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens, जो टीआई प्लाज्मिड है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन का, उसकी मदद से ये किसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया, ये इंट्रोड्यूस कर दिया बच्चे, इंट्रोड्यूस किसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया, इंट्रोड्यूस इन ओराइजा स्टाइवा, ठीक है, यानी कि ये राइस के अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया। अब इस राइस के पास पहले नॉर्मल जीन नहीं था, इस राइस के पास पहले बीटा कैरोटीन प्रोड्यूसिंग जीन नहीं था, लेकिन Biotechnology की मदद से हमने इस राइस के अंदर क्या इंट्रोड्यूस कर दिया, beta carotene producing gene introduce कर दिया। इसका मतलब इसके पास किसी दूसरी स्पीशीज का जीन है, तो अब इसको हम क्या बोल देंगे, ट्रांसजेनिक राइस, ठीक है, इसको हम क्या बोल देंगे, ट्रांसजेनिक राइस। और इस ट्रांसजेनिक राइस के पास क्या है बच्चे, इस ट्रांसजेनिक राइस के पास क्या है, नंबर वन, इस ट्रांसजेनिक राइस के पास क्या है, ये है बच्चे beta carotene producing gene, beta carotene producing gene है। अब ये जो beta car-, car-, beta carotene producing gene है, ये क्या करेगा, ये क्या है बच्चे, beta carotene is precursor of, beta carotene is precursor, किसका प्रीकर्सर है, प्रीकर्सर ऑफ विटामिन ए। ये किसका प्रीकर्सर है, विटामिन ए का प्रीकर्सर है। अब ये क्या बनाएगा, विटामिन ए बनाएगा, ठीक है। और इसके साथ साथ अगर मैं एक और बात यहाँ पे ऐड करना चाहूं तो आप यह लिख सकते हो beta carotene is yellowish in colour, ठीक है। किस कलर का होता है बच्चे? ये येलोइश कलर का होता है। किस कलर का होता है ये? येलोइश कलर का होता है, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं? Golden rice, या फिर आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो? विटामिन ए रिच राइस। क्या बोलते हो बच्चे? Vitamin A rich rice. मेरी बात समझ में आई? तो ये आपके क्या था, एक एग्जाम्पल था, ठीक है। पहला एग्जाम्पल आपने बीटी कॉटन पढ़ा, सेकेंड एग्जाम्पल आपने पढ़ लिया है golden rice का। अब ये जो पहले जो नॉर्मल जो राइस था जो कि विटामिन ए के अंदर रिच नहीं था, अब इसके अंदर हमने मॉडिफिकेशन कर दी, Biotechnology का यूज किया। अब देखो प्लांट है, प्लांट के लिए तो हम हमेशा क्या यूज करते हैं? Vector T I plasmid of Agrobacterium tumefaciens, और ये ओराइजा सटाइवा के अंदर डाल दिया। अब इसको ट्रांसफॉर्म कर दिया, इसको हम बोलेंगे अब ट्रांसजेनिक राइस। अब ये बीटा कैरोटीन, बीटा कैरोटीन को, बीटा कैरोटीन को हम प्रीकर्सर ऑफ विटामिन ए भी बोलते हैं या फिर प्रो विटामिन ए भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ also known as beta carotene या फिर प्रो विटामिन ए, यहीं पे मैं लिख देती हूँ, ठीक है, प्रो विटामिन ए। आवाज तो समझ में आ रही होगी ना, ठीक है, वर्ड्स तो क्लियर होंगे ना, ठीक है। तो आपका syllabus थोड़ा सा और बहुत थोड़ा सा ज्यादा नहीं, पीछे थोड़ा सा पीछे चल गए, इसलिए अब और कोई छुट्टियां नहीं होंगी, ठीक है। लास्ट क्लास मैंने इसलिए नहीं ली थी क्योंकि बिल्कुल भी आवाज नहीं निकल रही थी, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे आ जाती आपको कुछ नहीं समझ में आता। तो ये था आपका सेकंड एग्जाम्पल जिसको हमने क्या बोला है, golden rice, ठीक है, क्लियर है। चलो जी बिल्कुल, अब हम बात करते हैं अपने एक और अच्छे से खूबसूरत से एग्जाम्पल की, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं अपने थर्ड एग्जाम्पल की, एप्लीकेशन ही है, ठीक है। ये क्या है बच्चे, एप्लीकेशन है। चलो लिखो, थर्ड एप्लीकेशन है ब्लड सकिंग लीच। इसका हमने किस तरीके से फायदा उठाया है, हमने क्या बना लिया है यहां से, वो हम देखेंगे, ठीक है। देखो जो ब्लड सकिंग जो लीच होती है बच्चे, ठीक है, जो ब्लड सकिंग जो लीच होती है वो ब्लड सक करती है, ठीक है। तो ब्लड कोएगुलेट क्यों नहीं होता, ठीक है, ब्लड क्लॉट क्यों नहीं होता? क्योंकि नेचुरली जो लीच की सलाइवा के अंदर हिरिडिन प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब ये जो हिरिडिन है ये क्या है, एंटीकोएगुलेंट है। अब हमने क्या किया, हमने क्या किया बच्चे, जो अब, अ, हिरुडिन एक प्रोटीन है, ठीक है, अब प्रोटीन है तो कोई ना कोई जीन क-, अ, कोड करेगा ही, तो जो भी जीन कोड कर रहा है हिरुडिन को, वो उस जीन को हमने क्या कर लिया, एक्सट्रैक्ट कर लिया। उस जीन को हमने क्या कर लिया, एक्सट्रैक्ट कर लिया। अब जीन को एक्सट्रैक्ट करने के बाद क्या करेंगे, हमने ब्रेसिका नेपस प्लांट के अंदर डाल दिया, ठीक है, जो मैं इसकी तरह दिख रहा है, ब्रेसिका नेपस के अंदर डाल दिया। अब ब्रेसिका नेपस के अंदर ये जीन एक्सप्रेस करेगा, ट्रांसक्रिप्शन करेगा, ट्रांसलेशन करेगा, यानी कि प्रोटीन बनाएगा। प्रोटीन क्या बनाएगा, हिरुडिन। अब ये जो हिरुडिन है वो किसके अंदर स्टोर हो जाता है, सीड के अंदर जाके स्टोर हो जाता है। जब ऑयल एक्सट्रैक्ट करते हैं तो डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेसिंग करते हैं, प्यूरिफिकेशन, सेपरेशन, पैकेजिंग, ट्रायल सब कुछ करके है, उसके बाद में हमें क्या मिलेगा, हिरुडिन मिलेगा। और इस हिरुडिन को फिर इंजेक्ट कर दिया जाता है in the form of injection जो भी रिक्वायर्ड पेशेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमने क्या बना लिया है, हमने बना लिया है हिरुडिन, यानी कि एक एंटीकोएगुलेंट बना लिया है। हमने क्या बना लिया है, एक एंटीकोएगुलेंट बना लिया है जो नेचुरली किसके अंदर प्रेजेंट है, जो कि नेचुरली एक ब्लड सकिंग लीच के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है, और उसकी स्लाइवा के अंदर प्रेजेंट है हिरुडिन। और ये जो हिरुडिन है वो जो ब्लड सक करती है लीच, उसको क्लोट नहीं होने देता। अब इसका फायदा हमने किसके अंदर उठा लिया है, अपनी Biotechnology के अंदर इसका फायदा हमने उठा लिया है, ठीक है। तो देखो इसके अंदर हम किस तरीके से एग्जाम्पल करेंगे। अब प्लांट के अंदर जो हमारा होस्ट सेल है, होस्ट सेल है वो क्या है बच्चे, होस्ट सेल है अपनी क्या, ब्रासिका नेपस। अब प्लांट है तो इसके लिए हम जो वेक्टर यूज करेंगे वो क्या करेंगे, TI plasmid, TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens. मेरी बात समझ में आई, मेरी बात समझ में आई, ठीक है, आई या नहीं आई? देखो चलो अब हम बात करते हैं ब्लड सकिंग लीच। तो यहाँ पे देखो एंटी कोएगुलेंट प्रोड्यूसिंग एंटी, पहले हिरुडिन के बारे में बात कर लेते हैं, हिरुडिन, ठीक है। <clears throat> जो हिरुडिन है बच्चे, ये एक नेचुरल एंटीकोएगुलेंट है। ये नेचुरल क्या है बच्चे, एंटीकोएगुलेंट है, ठीक है। ये नेचुरल एंटीकोएगुलेंट है, present in saliva of, present in saliva, किसकी सलाइवा के अंदर, present in saliva of blood sucking leech. जो ब्लड सकिंग लीच है उसकी सलाइवा के अंदर ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। मेरी बात समझ में आई। अब देखो क्या करते हैं कि ये जो एंटीकोएगुलेंट, अब बच्चे जो हिरुडिन का एक प्रोटीन है, अब कोई भी प्रोटीन है उसको कोई ना कोई तो जीन कोड करेगा ही करेगा, है ना। पूरी कहानी तो यही पढ़ी थी हमने। तो देखो जो भी ये एंटीकोएगुलेंट प्रोड्यूसिंग जीन है, एंटीकोएगुलेंट प्रोड्यूसिंग जीन। ये जो एंटीकोएगुलेंट प्रोड्यूसिंग जीन है, extract from, extract from blood sucking leech, ठीक है, ब्लड सकिंग लीच से ये एंटीकोएगुलेंट प्रोड्यूसिंग जीन को क्या कर लिया, एक्सट्रैक्ट कर लिया। और यही क्या है हमारा, यही, यही हमारा है जीन ऑफ इंटरेस्ट, यही हमारा क्या है बच्चे, जीन ऑफ इंटरेस्ट। अब इस जीन को क्या किया है, इस जीन को क्या किया है, TI plasmid, TI plasmid of recombinant बना लिया, TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens, ठीक है, ये वेक्टर यूज करके इसको क्या बना लिया, रिकॉम्बिनेंट बना लिया। और इसको किसके अंदर ट्रांसफॉर्म कर दिया, ट्रांसफॉर्म किसके अंदर ट्रांसफॉर्म कर दिया, ब्रासिका नेपस के अंदर ट्रांसफॉर्म कर दिया, ठीक है, ब्रासिका नेपस के अंदर क्या कर दिया, ट्रांसफॉर्म कर दिया, ठीक है। अब क्या होगा, अब ये जीन इसके अंदर आ ही गया है, अब ये क्या करेगा बच्चे, ट्रांसक्रिप्शन होगा यहाँ पर, ठीक है, ये क्या होगा बच्चे, ट्रांसक्रिप्शन होगा। ट्रांसक्रिप्शन के बाद, ट्रांसक्रिप्शन यानी कि मैसेंजर आरएनए बनेगा, फिर <clears throat> ट्रांसलेशन होगा, ट्रांसलेशन होगा मतलब यहाँ पर प्रोटीन बनेगा, ठीक है, क्या बनेगा बच्चे, प्रोटीन। अब यानी कि प्रोटीन यानी कि ये यहाँ पर क्या बनेगा, अब हीरोडिन बनेगा। अब ये जो हीरोडिन है ना, ये जाके स्टोर हो जाता है, ठीक है, it get stored in hirudin, get stored in, ये कहां पर जाके स्टोर्ड हो जाता है, it get stored in seeds of Brassica napus. जो ब्रासिका जो नेपस है, ब्रासिका नेपस, यहाँ पर जो सीड्स है वहां जाके क्या हो जाएगा बच्चे, ये स्टोर हो जाएगा, ठीक है। अब फिर क्या होगी बच्चे, डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेसिंग होगी, ठीक है, प्रॉपर इसको एक्सट्रैक्ट कर लिया जाएगा। ये तो आप डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस, आप ये मत कहना मैम ये क्या भला है, इसका नाम तो हमने पहले ही सुना है, ठीक है, आप ये तो बता ही नहीं रहे कि डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेसिंग क्या है। बच्चे अब पढ़ेंगे फिर चाटे, ठीक है। डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेसिंग अगर आपको नहीं पता, नहीं समझ में आ रहा है डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस, ये मैम ने नया नया लिख दिया है, सुना ही नहीं दिया है आज तक, तो कभी इस बला के बारे में पढ़ा नहीं है हमें, तो भैया Biotechnology प्रिंसिपल एंड प्रोसेस का लास्ट लेक्चर जाके देख लेना, उसके अंदर बा-, जो डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस है उसको डिटेल के अंदर समझाया गया है, ठीक है, जिसके अंदर प्यूरिफिकेशन होगा, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, प्यूरिफिकेशन, सेपरेशन सब कुछ होगा, ठीक है। प्यूरिफिकेशन होगा, सेपरेशन होगा, ये सारी की सारी चीजें होंगी, ठीक है। और फिर हमें मिलेगा, जैसे कि प्यारी सी बोतल के अंदर बना लेते हैं, ये है हिरुडिन, ठीक है, ये हमें मिल गया है हिरुडिन, और ये इंजेक्ट कर देंगे, inject in patients via, inject की जगह लिख देते हैं <clears throat> given to patient via injection, given to patient via injection, ठीक है, given to patient via injection. तो ये है अपनी पूरी की पूरी कहानी किसकी, आ, किस तरीके से हम एक हिरुडिन बनाते हैं, ठीक है। मतलब एक ये नेचुरल एंटीकोएगुलेंट है, ठीक है। अब जिस, आ, पेशेंट के अंदर जस्ट सपोज ब्लड ज्यादा क्लोट हो रहा है तो हम उसको ये दे सकते हैं, according to the patient the requirement ये हम देंगे, ठीक है। अब देखो एक बार मैं फिर से समझाती हूँ ये प्रोसेस हुआ क्या, ये Biotechnology का एप्लीकेशन है, ठीक है। <clears throat> अब देखो जो एंटीकोएगुल, जो एक लीच है, ब्लड सकिंग लीच, ठीक है। अब ये जो ब्लड सकिंग लीच है ये ब्लड सक करती है। अब वहां पर लीच के अंदर, अ, ब्लड क्लोट क्यों नहीं होता, क्योंकि उनके सलाइवा के अंदर प्रेजेंट होता है हिरुडिन, ठीक है। अब हिरुडिन जो प्रोड्यूस करता है जो जीन, उसको हमने निकाल लिया, ठीक है। TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens use करके हमने रिकॉम्बिनेंट मॉलिक्यूल बना लिया। अब फिर उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया ब्रासिका नेपस के अंदर। अब यहाँ पर वो जीन जो हमने इंट्रोड्यूस किया था, यानी कि हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट, वो क्या करेगा, वो ट्रांसक्रिप्शन शो करेगा, ट्रांसलेशन शो करेगा, ठीक है, प्रोटीन बनाएगा। अब hirudin get stored in the seed of the Brassica napus. अब वहां से हम इसको डाउनस्ट्रीमिंग प्रोसेस से पूरा का पूरा निकाल लेंगे और इसको फिर इंजेक्शन के फॉर्म में पेशेंट को दे देंगे। तो ये थी आपकी थर्ड एप्लीकेशन। एग्रीकल्चर के अंदर हमने क्या किया, बीटी कॉटन किया, किस तरीके से हम हिरुडिन बनाते हैं, किस तरीके से हम golden rice बनाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम फोर्थ एप्लीकेशन, फोर्थ एग्जाम्पल की। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट, वो इसी के एप्लीकेशन है, ठीक है। पहले तो हमने देखा था इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट की, ठीक है, इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट हमने देखा था। अब हम देखेंगे पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट। क्या देखेंगे हम, देखेंगे पेस्ट शादी में कितना भी फैशन करो और अपने आप को कवर पूरा करो, ठीक है। अब देखो <clears throat> pest resistant plant, pest resistant plant यानी कि हम कुछ इस तरीके के प्लांट बनाते हैं जो नेचुरली किसके अगेंस्ट रेजिस्टेंट शो करते हैं, पेस्ट के अगेंस्ट रेजिस्टेंट शो करते हैं। अब ये सारी की सारी चीज हम किस तरीके से बनाएंगे, अगेन किसकी मदद से, किसकी मदद से, Biotechnology की मदद से, ठीक है। पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट, तो आपने सुना होगा, आपने सुना होगा इसके अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं पहले वो देख लेते हैं। इसके अंदर हम एक बहुत प्यारी सी टेक्निक पढ़ने वाले हैं, उस टेक्निक का नाम है rna interference टेक्निक, ठीक है। इस टेक्निक का नाम है आरएनएआई, ठीक है। इसको ऐसे लिख सकते हैं आरएनएआई, या फिर आप इसको क्या लिख सकते हो, rna interference टेक्निक। हम इसी टेक्निक का यूज करेंगे, rna interference टेक्निक का हम यूज करेंगे, या फिर आप इसको एमआरएनए साइलेंसिंग भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो, मैसेंजर आरएनए साइलेंसिंग। यानी कि हम किसका यूज करेंगे, हम rna interference टेक्निक का यूज करेंगे, या फिर आप इसको आरएनएआई टेक्निक बोल सकते हो, या फिर आप इसको क्या बोल सकते हो, मैसेंजर आरएनए साइलेंसिंग आप बोल सकते हो, ठीक है। अब पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट बनाना है, क्या बनाना है, पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट, मतलब एक प्लांट है, अब ये नेचुरली इसको कोई भी इंसेक्ट खाएगा उसका काम तमाम हो जाएगा, यानी कि हमने उसके अंदर अद्भुत शक्तियां डालनी है, वो अद्भुत शक्तियां डालनी है किसका यूज करके, Biotechnology का यूज करके, ठीक है। अब ये प्रोसेस किस तरीके से होगी हम वो देखते हैं। अब आपने निमेटोड्स के बारे में तो सुना ही होगा, ठीक है, नाम सुना सुना सा लग रहा है। जो चीज मैं अगर आपसे पहले का पूछ रही हूँ तो मुझे ऐसा डाउट लगता है कि आपको ये चीज सुनाई, मतलब पहले सुनी भी है या नहीं। तो ये चीज सुनी भी है या नहीं पहले, rna interference टेक्निक सुनी है, rna interference टेक्निक, ठीक है, सॉरी rna interference टेक्निक तो आपने नहीं सुनी होगी, चलो छोड़ो। आपने निमेटोड्स के बारे में तो सुना ही होगा, ठीक है। एक्चुअली मैं निमेटोड्स बोलना चाह रही थी, निमेटोड्स, तो निमेटोड्स के बारे में तो आपने सुना ही होगा। निमेटोड्स बताओ, सुना है निमेटोड्स? निमेटोड्स, निमेटोहेलमेंथिस यानी कि राउंड वर्म, ठीक है, यानी कि राउंड वर्म। ये जो राउंड वर्म है ना, ये पैरासिटाइज करते हैं, parasitize both plant and animals. Plant and animals को ये पैरासिटाइज करते हैं, यानी कि ये पैरासाइट हो सकते हैं, ये प्लांट के ऊपर भी पैरासाइट हो सकते हैं, ये एनिमल के ऊपर भी पैरासाइट हो सकते हैं। एनिमल का अगर मैं एग्जांपल बताऊं तो एग्जांपल एस्केरिस।
प्लांट का अगर मैं एग्जांपल बताऊं तो वही तो हम करने वाले हैं, ठीक है। एक पर्टिकुलर निमेटोड है बच्चे, वो पर्टिकुलर निमेटोड टोबैको की, जो टोबैको है, टोबैको का जो प्लांट है उसको, उसकी तबाही कर देता है, ठीक है। और हमने अब पुट-, जो टोबैको है, टोबैको प्लांट के अंदर ऐसे अद्भुत शक्तियां डाल ली है, ठीक है, ताकि जब ये निमेटोड उसके ऊपर अटैक करे तो ये ऑटोमेटिकली क्या हो जाए, मर जाए। अब ये किस तरीके से होगा, वो होगा Biotechnology का यूज करके, ठीक है। तो <clears throat> यूकैरियोट्स के अंदर जो rna interference technique है ना, जैसे आपने प्रो, अ, जब हमने Biotechnology, अ, प्रिंसिपल एंड प्रोसेस पढ़ा था, जब हमने पढ़ा था कि जो <clears throat> प्रोकैरियोट्स के अंदर भी एक नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म होता है, तो all the eukaryotes have also have a natural defence mechanism, ठीक है। <clears throat> यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, ठीक है, एक लाइन यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, all eukaryotes have natural defence, all जो यूकैरियोट्स है बच्चे, इनके पास नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म होता है। All the eukaryotes have natural defence mechanism, ठीक है। और एक निमेटोड्स होते हैं बच्चे, ये निमेटोड्स पैरासिटाइज करते हैं बोथ प्लांट एंड एनिमल्स। और एक निमेटोड का एग्जांपल मैं बताती हूँ जो कि प्लांट के ऊपर बहुत भारी है, और इस निमेटोड का नाम आपने याद रखना है। इस निमेटोड का नाम है मीलोआइडोगाइनी इनकॉग्निशिया, मीलोआइडोगाइनी इनकॉग्निशिया, ठीक है। एक मीलोआइडोगाइनी इनकॉग्निशिया एक निमेटोड है दैट इन्फेक्ट्स, कौन से पार्ट को इन्फेक्ट करता है ये भी ध्यान रखना, दैट इन्फेक्ट्स द रूट्स, और कौन से प्लांट को करता है ये भी ध्यान रखना, ऑफ टोबैको प्लांट। मेरी बात समझ में आई? यहाँ से आपके तीन क्वेश्चन, निमेटोड का नाम क्या है, मीलोआइडोगाइनी इनकॉग्निशिया, इसी का हम पढ़ेंगे कि ये जो निमेटोड है किस तरीके से प्लांट को, टोबैको प्लांट को इफेक्ट करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक डायग्राम बनाऊं तो जस्ट सपोज ये, ठीक है, ये रूट्स है, किसकी रूट्स है बच्चे, ये टोबैको प्लांट की रूट्स है, ठीक है। और यहां पर क्या होता है बच्चे, ये इस तरीके से ना नोट बना देता है, ऐसे गांठें बना देता है ये निमेटोड, ठीक है। और इसको हम क्या बोलते हैं, रूट नॉट डिजीज, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं बच्चे, ये नोट बना देता है, इसलिए जो डिजीज कॉज करता है इसको हम बोलते हैं रूट नॉट डिजीज, ठीक है। और जिसकी वजह से क्या होता है कि टोबैको प्लांट की यील्ड कम हो जाती है। टोबैको जो प्लांट है इसकी जो यील्ड है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, ठीक है। एक नॉर्मल टोबैको प्लांट है, एक निमेटोड मिलोइडोगाइनी इनकॉग्निशिया, ये रूट जो रूट्स होती है टोबैको प्लांट के वहां पे गांठें बना देता है, ठीक है। तो प्रॉपर एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिएंट्स वगैरह नहीं होगा और जो टोबैको प्लांट है उसकी यील्ड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। टोबैको प्लांट की यील्ड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। और इस डिजीज को हम क्या बोलते हैं बच्चे, रूट not disease. अब हम क्या करेंगे, हमें कुछ इस तरीके की टेक्निक है हमारे पास जिसको हम बोलते हैं rna interference technique. rna interference technique का यूज करके हमें इस टोबैको प्लांट, इस टोबैको प्लांट को निजात मिलवान, मिलवानी है किससे, इस निमेटोड से। मतलब इस निमेटोड से कैसे ना कैसे करके इस टोबैको प्लांट को छुटकारा मिल जाए ताकि रूट नोट डिजीज ना कॉज हो, यानी कि जो यील्ड है टोबैको जो प्लांट की उसके ऊपर कोई भी टोबैको प्लांट की यील्ड के ऊपर कोई भी फर्क ना पड़े, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी क्या है, प्रोसेस है। अब हम देखते हैं पूरी की <coughs> अब हम देखते हैं किस तरीके से जो मिलोइडोगाइनी इनकॉग्निशिया से हम छुटकारा मिलवाते हैं, ठीक है। तो पहले आप इसको जल्दी से नोट डाउन कीजिए, ठीक है, जल्दी से इसको नोट डाउन कीजिए, फिर हम आगे बात करते हैं, ठीक है, फिर हम आगे बात करते हैं इसकी। चलो <coughs> हो गया होगा आप नोट। अब देखते हैं क्या काम। अब देखो सिंपल सी बात है, अगर मैं बात करूं यहाँ पर एक, यहाँ पर दो आप मतलब लैंडस्केप पे बनाना चाहो तो लैंडस्केप में बनवा सकते हो। एक पार्ट यहाँ पे आप छोड़ देना और दूसरा पार्ट यहाँ पे छोड़ देना, यानी कि एक बार हम देखेंगे कि प्लांट के अंदर क्या क्या हो रहा है। इस पार्ट में हम देखेंगे कि प्लांट के अंदर किस तरीके से चीजें हो रही है। यहाँ पर हम देखेंगे कि किस तरीके से निमेटोड के अंदर चीजें चल रही है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैं निमेटोड का नाम लिख देती हूँ, यहाँ पर मैं निमेटोड का नाम लिख देती हूँ। निमेटोड क्या है बच्चे, Meloidogyne incognita, Meloidogyne incognita, Meloidogyne incognita, ठीक है, ये निमेटोड है। अब देखो निमेटोड का खुद का जो डीएनए तो होगा ही होगा, जैसे ये खुद का डीएनए होगा, ठीक है, ये मिलोइडोगाइनी का क्या है, खुद का डीएनए, ठीक है, ये है डीएनए किसका, मिलोइडोगाइनी इनकॉग्निशिया का। अब ये डीएनए है, ये क्या बनाएगा बच्चे, मैसेंजर आरएनए बनाएगा, ठीक है, यानी कि ये इसके ऊपर सीक्वेंस होगी, और ये क्या बनाएगा बच्चे, मैसेंजर आरएनए। विजिबल तो होगा ना इस साइड का मैसेंजर आरएनए। अब यहाँ से मैसेंजर आरएनए से क्या बन रही है बच्चे, एक प्रोटीन बन रही है, ठीक है, मैसेंजर आरएनए से यहाँ पर क्या बन रही है, ये एक प्रोटीन बन रही है, यानी कि ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है और ट्रांसलेशन हो रहा है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर हो रहा है ट्रांसक्रिप्शन।
ठीक है, यहाँ पर हो रहा है ट्रांसक्रिप्शन और यहाँ पर क्या हो रहा है बच्चे, ट्रांसलेशन हो रहा है। यानी कि जो प्रोटीन है ना, this protein is very very necessary for the metabolic activity of nematodes. मैं यहाँ पे पहले लिख देती हूँ, this protein is, this protein is very necessary for metabolic activity of nematodes. Metabolic activity of, जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी है निमेटोड्स की उसके लिए बहुत जरूरी है। देखो हुआ क्या, निमेटोड है मिलोइडोगाइनी इनकॉग्निटा। बच्चे ये जो मैकेनिज्म है rna interference टेक्निक आपको समझ नहीं आएगा अगर आप यहाँ पे <coughs> फुल अटेंशन नहीं दोगे तो, ठीक है। तो कंप्लीटली बहुत अच्छे से यहाँ पे बैठना है। मिलोइडोगाइनी इनकॉग्निटा एक निमेटोड है। मिलोइडोगाइनी इनकॉग्निटा क्या है, एक निमेटोड है, ठीक है। अब इसके पास इसका खुद का डीएनए होगा। अब डीएनए यानी कि दो स्ट्रैंड होंगे, एक सेंस स्ट्रैंड होगा और एक एंटी सेंस स्ट्रैंड होगा, यानी कि कोडिंग स्ट्रैंड होगा, दूसरा नॉन कोडिंग स्ट्रैंड होगा। कोडिंग स्ट्रैंड से क्या बनेगा आपका मैसेंजर आरएनए बनता है, ठीक है। यानी कि सिंगल स्ट्रैंडेड मैसेंजर आरएनए बनेगा, ट्रांसक्रिप्शन होगा, ट्रांसक्रिप्शन से ट्रांसलेशन होगा, ट्रांसलेशन से एक प्रोटीन बनती है, और ये जो प्रोटीन है इस निमेटोड की जिंदा रहने के लिए बहुत जरूरी है। अब अगर हमें निमेटोड को मारना है तो हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास एक सोल्यूशन है कि इस प्रोटीन को ना बनने दे। अब इस प्रोटीन को हम किस तरीके से नहीं बनने दे सकते, इस प्रोटीन को हम इस तरीके से नहीं बनने सकते क्योंकि मैसेंजर आरएनए प्रोटीन बनाएगा। तो अगर ये सिंगल स्ट्रैंडेड मैसेंजर आरएनए है, यही क्या बनाता है, प्रोटीन। अगर हमने इस मैसेंजर आरएनए को डबल स्ट्रैंडेड बना दिया, यानी कि अगर इस सिंगल स्ट्रैंडेड मैसेंजर आरएनए को अगर हमने यहाँ पे डबल स्ट्रैंडेड मैसेंजर आरएनए बना दिया तो ये प्रोटीन नहीं बनेगी। अगर प्रोटीन नहीं बनी तो यानी कि निमेटोड जिंदा नहीं रह पाएगा। अगर निमेटोड जिंदा नहीं रह पाएगा इसका मतलब टोबैको की रूट को इन्फेक्ट नहीं करेगा। टोबैको की रूट को इन्फेक्ट नहीं करेगा इसका मतलब टोबैको की यील्ड के ऊपर कुछ भी असर नहीं पड़ेगा। मेरी बात समझ में आई? तो हमें निमेटोड से छुटकारा मिलवाना है, ठीक है। तो निमेटोड को हम मार सकते हैं, किस तरीके से मार सकते हैं, प्रोटीन नहीं बनने देंगे हम। अब इस प्रोटीन एक ही तरीका है इस प्रोटीन को ना बनने का, ना बनने देने का, इस सिंगल स्ट्रैंडेड मैसेंजर आरएनए को क्या बना दो, डबल स्ट्रैंडेड मैसेंजर आरएनए बना दो, ठीक है। तो एक तो ये तरीका है। अब इसको हम किस तरीके से करते हैं, अब देखो होगा क्या, अगर मैं यहाँ पर प्लांट की बात करूं, ठीक है, प्लांट, अब आप ये मत सोचना मैम कौन सा प्लांट, ऑब्वियसली कौन सा प्लांट, कौन सा प्लांट, अरे भैया वही तो प्लांट, टोबैको प्लांट, ठीक है, यानी कि ये टोबैको प्लांट है, ठीक है।
ये क्या है बच्चे, टोबैको प्लांट है, ठीक है। अब इस टोबैको प्लांट के अंदर इसका न्यूक्लियस होगा, टोबैको प्लांट के अंदर इसका न्यूक्लियस होगा या नहीं होगा, ऑब्वियसली होगा, ठीक है। ये टोबैको प्लांट है और टोबैको प्लांट की ये सेल हो गई, ठीक है, और इसके अंदर इसका क्या होगा, न्यूक्लियस होगा। अब इस न्यूक्लियस के पास क्या है, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ये क्या है बच्चे, न्यूक्लियस है, ठीक है। अब न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस है तो इसका मतलब क्या होगा, इसका खुद का डीएनए तो होगा, यानी कि खुद का क्रोमोसोम होगा। अब देखो हम क्या करते हैं, हम ये चाहते हैं कि ये जो इनकॉग्निशिया है ना, मिलो, मिलो आइडोगाइन इनकॉग्निशिया की जगह मैं बार बार निमेटोड बोल रही हूँ अब, ठीक है। अभी जो निमेटोड है, इस निमेटोड का हमने एक प्रॉपर सीक्वेंस ले ली, ठीक है। निमेटोड की हमने एक प्रॉपर सीक्वेंस ले ली और वो सीक्वेंस हमने किस तरीके से ले ली और हमने यहाँ पर इंसर्ट कर दी, किसके अंदर, प्लांट के अंदर, यानी कि ये है टोबैको प्लांट। ये क्या है बच्चे, टोबैको प्लांट। मेरी बात ध्यान से सुनना, यहीं पर पूरी की पूरी कहानी है। अगर आपको समझ में आया तो यहीं से, नहीं आएगा तो यहीं से कुछ चीजें आपको समझ में नहीं आएँगी। देखो हमने आपको इतनी तो बात समझ में आई ना कि आपको इतना तो पता है कि हमने इस मैसेंजर आरएनए का डबल स्टैंडर्ड बनाना है ताकि ये प्रोटीन ना बने जो इस निमेटोड को जिंदा रख रही है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर इसका प्लांट है, प्लांट के अंदर न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के पास खुद का क्या होगा, डीएनए होगा, ठीक है। चलो देखो ये जो प्लांट है, प्लांट के पास खुद का क्या है, सीक्वेंस होगा। अब इसके अंदर हमने <coughs> एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशन का यूज करके ग्रीन कलर लिया है, तो ग्रीन ही कलर हम यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है। इसके अंदर हमने ये वाली सीक्वेंस ऐड कर दी, ये वाली सीक्वेंस हमने क्या कर दी, ऐड कर दी, ठीक है। अब ये सीक्वेंस ही क्या खास बात है, अब ये रिकॉम्बिनेंट बनाया, रिकॉम्बिनेंट हम किसका यूज करेंगे भैया, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशन का ही हम, अ, टीआई प्लाज्मिड ऑफ एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशन का ही हम क्या करेंगे, यूज करेंगे। अब ये जो डीएनए है, डीएनए से क्या बनेगा, मैसेंजर आरएनए बनेगा, ठीक है। अब इस मैसेंजर आरएनए की क्या खास बात होगी, ये मैसेंजर आरएनए के पास सीक्वेंस होगी इस मैसेंजर आरएनए के सेंस स्ट्रैंड की as well as anti sense strand की, ठीक है। दोनों ही सीक्वेंस इसके ऊपर प्रेजेंट होंगी, यानी कि यूजिंग एग्रोबैक्टीरियम, अ, ट्यूमिफेशन, यानी कि using plasmid of TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens, we insert the nematode specific gene into the tobacco plant in such a way that it forms sense as well as anti-sense strand.
देखो यानी कि ये जो जीन है ना, यहाँ से हम सीक्वेंस उठाई है हमने, मेरी बात ध्यान से सुनना, यहाँ से हमने सीक्वेंस उठाई है और किसके अंदर डाली है, प्लांट के अंदर डाली है। अब ये कोई नॉर्मल सी सीक्वेंस नहीं है। इस सीक्वेंस की क्या खास बात है, जस्ट सपोज ये मैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर बना रही हूँ, ठीक है। यानी कि ये मैसेंजर आरएनए है, ये किसका मैसेंजर आरएनए है, ये निमेटोड का मैसेंजर आरएनए है। मैं यहाँ पे फिर से बता देती हूँ, मैसेंजर आरएनए कौन सा होगा, ये सेंस मैसेंजर आरएनए होगा। कौन सा होगा, सेंस मैसेंजर आरएनए। भैया ये कोडिंग से सेंस स्ट्रैंड से ही बनेगा, तो सेंस मैसेंजर आरएनए बनेगा जो कि बाद में प्रोटीन बनाएगा। तो इस मैसेंजर आरएनए की जो सीक्वेंस है इसकी बात कर रही हूँ। जस्ट सपोज यहाँ पे मैसेंजर आरएनए की सीक्वेंस ले ली मैंने, A U A U C G C A, ये मैंने सीक्वेंस ले ली। किसकी सीक्वेंस है, ये सीक्वेंस है sequence of messenger RNA of nematode, ये निमेटोड की सीक्वेंस है, ठीक है। अब, अब हमने वो स्पेसिफिक जो सीक्वेंस है वो किस तरीके से इंसर्ट करी है, वो इस तरीके से इंसर्ट की है कि इसके पास ये तो सीक्वेंस हो, यानी कि सेंस स्ट्रैंड वाली सीक्वेंस तो हो ही हो, साथ में इसका कॉम्प्लीमेंट्री भी हो, यानी कि इसका एंटी सेंस भी हो, इसकी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस भी हो। तो यानी कि हमने जो सीक्वेंस ऐड करी है, ध्यान से सुनना, उसके पास ये सीक्वेंस तो हो। अब ये जो ये तो हो गई sequence messenger RNA of nematode की, ये सीक्वेंस किसकी है, मैसेंजर आरएनए ऑफ <clears throat> nematode की, ठीक है। और इसके पास सीक्वेंस क्या है, A U C G C A, ये सीक्वेंस है, ठीक है। अब इसकी कॉम्प्लीमेंट्री भी होनी चाहिए, ठीक है। इसी तरीके से हमने सीक्वेंस को ऐड किया। इसकी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस क्या है, ए की बच्चे यू, सी की क्या हो जाएगी जी, जी की क्या हो जाएगी सी, सी की क्या हो जाएगी जी, यू की क्या हो जाएगी ए, और ए की क्या हो जाएगी यू। और ये इस तरीके से होगी कि इसके पास मैसेंजर आरएनए, जो निमेटोड के मैसेंजर आरएनए की सीक्वेंस तो हो ही, और साथ में इसका कॉम्प्लीमेंट्री भी हो। अब ये क्या करेगा बच्चे, ये घूम के एक कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस बना देगा। किस तरीके से, ये एक हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर बना देगा, जैसे कि ये ए, ये यू, ये सी, ये जी, ये सी और ये ए, और ये बच्चे यहाँ पर जो सीक्वेंस होगी ये इसकी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस होगी, यानी कि यू, ये हो गया जी और जी सी से साथ, सी जी के साथ, यू ए के साथ और ए यू के साथ, और इस तरीके से ये डबल स्टैंडर्ड बन गया और ये एक हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगी।
कैसी स्ट्रक्चर बन जाएगी बच्चे, ये हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगी। तभी मैंने क्या बोला है कि using TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens we insert nematode specific gene in such a way that it forms sense as well as anti-sense sequence या फिर anti-sense strand। ठीक है, तो ये हो गया है आपका एक हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर, यानी कि एक डबल स्ट्रैंडेड बन गया है मैसेंजर आरएनए। मेरी बात समझ में आई? <clears throat> मेरी बात समझ में आई? अब देखो ये तो सीक्वेंस हमने ऐड करी है, ऑलराइट। अब देखो पीछे स्लाइड की तरफ चलते हैं, तो इस मतलब हमने किस तरीके से यहाँ पे सीक्वेंस ऐड करी है, by using TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens in such a way that it forms sense as well as antisense strand using TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens. अब देखो ये क्या करेगा बच्चे, अब ये क्या करेगा, अब ये मैसेंजर आरएनए बनाएगा। ठीक है, जस्ट सपोज ये क्या बना दिया, मैसेंजर आरएनए बना दिया। अब ये जो मैसेंजर आरएनए है ये क्या कर लेगा बच्चे, लूपिंग कर लेगा, यानी कि ये इस तरीके से क्या कर लेगा, ये लूपिंग, लूपिंग कर लेगा, यानी कि हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे बन जाएगी। कौन सी स्ट्रक्चर बन जाएगी, ये हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगी। ठीक है, किस टाइप की स्ट्रक्चर बन जाएगी यहाँ पे, हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगी। ठीक है, अब सेल के अंदर क्या होते हैं बच्चे, डाइसर्स होते हैं। सेल के अंदर क्या होते हैं, डाइसर। डाइसर का मतलब क्या है, ये राइबो एंडोन्यूक्लियस होते हैं जो इसको क्या कर देंगे बच्चे, इसको छोटे-छोटे सीक्वेंस के अंदर ऐसे छोटे-छोटे पार्ट के अंदर ऐसे तोड़ देगा। Let me use the same colour. ठीक है, छोटे-छोटे सीक्वेंस के अंदर ये तोड़ देगा, जैसे ये 15 से 20 न्यूक्लियोटाइड की सीक्वेंस के अंदर तोड़ देगा। कौन तोड़ देगा बच्चे, डाइसर। ये जो डाइसर है इसके ऊपर एक्ट करेगा, ठीक है, हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर के ऊपर, और इसको छोटे-छोटे सीक्वेंस के अंदर तोड़ देगा। और इसको हम क्या बोलते हैं, एस आई आर एन ए, यानी कि इसको हम क्या बोलते हैं, स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए। क्या बोलते हैं, स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए। अब देखो ये पूरी की पूरी कहानी चल रही है प्लांट के अंदर। ये पूरी की पूरी कहानी कहाँ चल रही है, प्लांट के अंदर। ये कहानी है आपके किसके अंदर, निमेटोड के अंदर। मैं यहाँ पे इसको टोबैको प्लांट लिख देती हूँ। ये चल रही है किसके अंदर बच्चे, टोबैको प्लांट के अंदर। अब बारी आती है बच्चे शैतान की, दुष्ट की, दानव की, जो इसके उ-, इस प्लांट को इन्फेक्ट करता है। ठीक है, उस निमेटोड की बारी आती है अब। अब ये जो निमेटोड है बच्चे, इसको जिस सपोज ये निमेटोड है बच्चे, ये इसको ऐसे खाने की कोशिश करेगा। ठीक है, ये हो गया आपका निमेटोड। ये जब निमेटोड इसके अंदर, ये इसको मतलब इन्फेक्ट करेगा तो बच्चे ये जो स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए है ये इसके अंदर जाएगा।
ठीक है, ये स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए है, स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए है। अब इसकी जो सेल के अंदर क्या हो रहा है, ठीक है, सेल के अंदर तो निमेटोड के अंदर तो ये हो रहा है, निमेटोड के अंदर तो ये कहानी हो रही है, यानी कि निमेटोड का जो से-, एक डी, जो जीन है वो मैसेंजर आरएनए बना रहा है और उसे एक प्रोटीन बन रहा है, और ये जो प्रोटीन है बच्चे नेसेसरी है किसके लिए, निमेटोड के जिंदा रहने के लिए, ठीक है। और यहाँ से निमेटोड ने जब इस प्लांट को इन्फेक्ट किया तो अब क्या होगा बच्चे, यहाँ पर जो, अ, एक रिस्क होता है, एक कॉम्प्लेक्स होता है बच्चे आर आई एस सी, यानी कि इसकी फुल फॉर्म, अ, की बात करूं तो ये होगा बच्चे RNA induced silencing complex. RNA induced silence, silencing complex होता है बच्चे, जिसके अंदर मतलब एक कॉम्प्लेक्स होता है बहुत सारे एंजाइम्स का, ठीक है। ये रिस्क क्या करेगा बच्चे, इसके ऊपर एक्ट करेगा, ठीक है। ये जो रिस्क है, ये जस्ट सपोज ये रिस्क है, ठीक है, ये राइट रेड कलर से मैं रिस्क बना रही हूँ ताकि ये अभी तक ये कलर यूज नहीं हुआ है तो आपको और अच्छी सी चीजें यहाँ पे समझ में आ जाएंगी, ठीक है। ये रिस्क है, ठीक है। अब ये जो रिस्क है स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए के ऊपर, जो सपोज ये स्मॉल इंटर, अ, इंटरफेरिंग आरएनए इसके ऊपर एक्ट करेगा तो ये क्या करेगा बच्चे, इसके सेंस को तो रिमूव कर देगा, सेंस स्ट्रैंड को तो रिमूव कर देगा, और ये क्या बचेगा बच्चे, कि एंटी सेंस स्ट्रैंड बचेगा। क्या बचेगा बच्चे, एंटी सेंस स्ट्रैंड बचेगा, ठीक है। ये क्या बचेगा, एंटी सेंस स्ट्रैंड बचेगा। और आपको पता है इसको मैं किस कलर से रिप्रेजेंट करूं, हाँ, हाँ, देखो यानी कि स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए है, स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए, ये स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए, ठीक है, ये है बच्चे आपका स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए। और इस स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए ये जब एंटर करेगा इसके अंदर, ठीक है, ये स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए जब इसके अंदर एंटर करेगा, जब ये रिस्क के साथ अटैच्ड हो जाएगा तो ये क्या बनाएगा बच्चे, सेंस स्ट्रैंड को तो अलग कर देगा, बाकी एंटी सेंस स्ट्रैंड यहाँ पे बच जाएगा। अब एंटी सेंस स्ट्रैंड क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री है, किसके कॉम्प्लीमेंट्री, इसके कॉम्प्लीमेंट्री है, ठीक है। तो ये सेंस स्ट्रैंड हो गया है, ये सेंस स्ट्रैंड हो गया, और ये हो गया आपका एंटी सेंस स्ट्रैंड। और अब दोनों ही क्या बन गए बच्चे, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन गया। अगर डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन गया तो अब फर्दर ट्रांसलेशन नहीं होगा, <clears throat> प्रोटीन नहीं बनेगी। मेरी बात समझ में आई? <clears throat> मेरी बात समझ में आई? देखो एक मिनट का ब्रेक लेके पहले आप यहाँ पे देखो, मैं थोड़ा सा पानी पी लेती हूँ, ठीक है, फिर मैं आपको ये पूरी की पूरी कहानी फिर से बताती हूँ।
आप जल्दी से एक बार इसको नोट कीजिए, ठीक है। जल्दी से कीजिए इसको। चलो अब देखो कहानी हम फिर से देख लेते हैं ताकि आपको ये वाली जो चीज है बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। देखो हमने क्या किया है, हमने किया है कि एक निमेटोड है, एक शैतान है, ठीक है, उस वो एक अपने जिंदा रहने के लिए एक प्रोटीन बनाता है। अब हमें उसकी कमजोरी का पता है कि जब तक ये प्रोटीन बनेगा जब तक निमेटोड जिंदा है, ठीक है। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम कुछ इस तरीके से मॉडिफिकेशन करेंगे कि इसकी प्रोटीन को अगर हम बनना रोक दे, यानी कि इस प्रोटीन को अगर हम बनना रोक दे तो क्या होगा, अगर प्रोटीन को बनना रोक दिया तो इसका मतलब ये निमेटोड जिंदा नहीं रह पाएगा। अब एक चीज हम देखते हैं कि निमेटोड के अंदर क्या-क्या चीजें हो रही है, दूसरी तरफ हम देखते हैं कि टोबैको प्लांट के अंदर क्या-क्या चीजें हो रही है। टोबैको प्लांट को हमें बचाना है एक निमेटोड से, जिस निमेटोड का नाम है मिलोआइडोगाइनिन कोग्निशिया, ठीक है, जो कि टोबैको की रूट को, को, अ, इन्फेक्ट करता है और एक नोट बना देता है, गांठें बना देता है, रूट नॉट डिजीज बोलते हैं, जिसकी वजह से टोबैको प्लांट की यील्ड कम हो जाती है, ठीक है। तो हम किस तरीके से rna interference टेक्निक का यूज करके, या फिर आरएनए आई उसको बोलते हैं, या फिर मैसेंजर आरएनए साइलेंस, एमआरएनए साइलेंसिंग इसलिए बोलते हैं क्योंकि हमने इस एमआरएनए को क्या कर दिया है, साइलेंट करा दिया है, डबल स्टैंडर्ड बना दिया है। किस तरीके से बनाएँगे अब वो हम देखेंगे। अब देखो क्या होगा कि निमेटोड मिलोआइडोगाइनिन कोग्निशिया है, वो उसका डीएनए, डीएनए से क्या बनेगा, मैसेंजर आरएनए बनेगा, ठीक है, यानी कि सेंस मैसेंजर आरएनए बनेगा। अब ये सिंगल स्ट्रैंडेड मैसेंजर आरएनए एक प्रोटीन बनाएगा जो इसकी जिंदा रहने के लिए जरूरी है। अब ये तो हो गया निमेटोड का केस, ये तो निमेटोड के अंदर चीजें हो रही है। अब हम बात करते हैं प्लांट के अंदर क्या है। प्लांट है टोबैको प्लांट, इसका ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होगा, ठीक है। तो टीआई प्लाज्मिड हमने एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन का यूज किया और यहाँ से निमेटोड की एक पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक जीन निकाला। उस जीन की क्या बात खास बात है, उसके पास कौन सी सीक्वेंस थी, उसके पास सीक्वेंस हमने इस तरीके से ली कि <clears throat> जो मैसेंजर आरएनए बने उसके पास इस मैसेंजर आरएनए की सीक्वेंस तो हो ही, और उसके साथ साथ इसकी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस भी हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं, ये मैसेंजर आरएनए है, किसका? ये मैसेंजर आरएनए निमेटोड का, उसके पास ये सीक्वेंस है। अब हमने जो सीक्वेंस जो ऐड करी है टीआई प्लाज्मिड ऑफ एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस का यूज करके, वो इस तरीके से ऐड करी है कि जो मैसेंजर आरएनए बने उसके पास ये सीक्वेंस तो हो ही और इसकी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस भी हो, यानी कि ये हो। इस तरीके से हमने जीन को इंसर्ट किया है। अब ये कॉम्प्लीमेंट्री है दोनों, तो ये क्या बन जाएगा, एक हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगी। अब ये जो हेयर पिन लाइक जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये क्या बन जाएगी बच्चे, एक हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर है। ये जो डाइसर है, ये जो डाइसर है इस हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर को छोटे छोटे स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए के अंदर ब्रेक कर देगा। ठीक है, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ एस आई आर एन ए की full form small interfering RNA, small interfering RNA के अंदर ये ब्रेक कर देगा। अब जब निमेटोड इन्फेक्ट करेगा, यानी कि जब निमेटोड इसको खाएगा, तो एस आई आर एन ए जब इसके बॉडी के अंदर एंटर करेगी तो जो सेल है, जो, अ, निमेटोड की सेल के अंदर तो ये सारी की सारी कहानी हो रही है, तो इसका मतलब इस स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए को कौन रिकॉग्नाइज कर लेगा, एक कॉम्प्लेक्स है एक एंजाइम का जिसको हम आरएनए इंड्यूस्ड साइलेंसिंग कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। अब ये इसके ऊपर एक्ट करेगा, ठीक है, ये जो रिस्क है, ये बच्चे ये क्या है, ये है रिस्क, ठीक है, ये रिस्क है, ये रिस्क स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए के ऊपर एक्ट करके जो सेंस स्ट्रैंड है उसको तो रिमूव कर देगा और एंटी सेंस स्ट्रैंड यहाँ पे बचेगा। और ये एंटी सेंस स्ट्रैंड है, इसके पास क्या है बच्चे, कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस ही है, और किसके अगेंस्ट कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस है, इस मैसेंजर आरएनए के अगेंस्ट कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस है। यानी कि इसके पास, सेल के पास क्या है, ये सेल के पास तो ये चीजें हो रही है बच्चे, और यहाँ पे एक सेल के पास ही एक कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस अवेलेबल है, इसको पहचान लेगा, डबल स्टैंडर्ड आरएनए बन जाएगा। अगर डबल स्टैंडर्ड आरएनए बन गया तो यानी कि अब ये जो आरएनए है ये फ्री नहीं है, डबल स्टैंडर्ड बन गया है। अगर ये डबल स्टैंडर्ड बन गया है, अब ये प्रोटीन नहीं बनेगी। अगर प्रोटीन नहीं बने तो इसका मतलब क्या है, अगर प्रोटीन नहीं बनी तो इसका मतलब क्या है, ये नेमेटोड भी जिंदा नहीं रह पाएगा। क्या ये मेरी बात समझ में आई? क्या ये मेरी बात समझ में आई? ठीक है, तो इसको हम थोड़ा सा पॉइंट के अंदर लिख लेते हैं, ठीक है। <clears throat> चलो थोड़ा सा इसके अंदर पॉइंट के अंदर हम लिख लेते हैं, बाकी चीजें इसके अंदर हम लिखेंगे। Nematode, nematode Meloidogyne incognita, Meloidogyne incognita forms messenger RNA via transcription. Nematode Meloidogyne incognita gene of, या फिर डीएनए ऑफ लिख दो, DNA of Meloidogyne incognita forms messenger RNA via transcription and a protein via translation. And this protein is very very necessary. This protein is very necessary for metabolic activity of nematode. ठीक है, next point, TI plasmid using, using TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens, Agrobacterium tumefaciens, nematode specific gene, nematode specific gene, nematode specific gene introduced in tobacco plant in such a way that it forms in such a way that it forms both sense as well as antisense strand. ठीक है, a hairpin like structure is formed, एक hairpin like structure बन जाएगी। ठीक है, क्योंकि ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री होंगे। Hairpin like structure is formed which is break down by siRNA. siRNA का मतलब क्या है? Small interfering RNA, small interfering RNA by dicer. ठीक है, डाइसर की मदद से जो हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर है वो स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए के अंदर ब्रेक हो जाएगी। ठीक है, अब when nematode, when nematode infect, जब ये जो निमेटोड है इन्फेक्ट करेगा, किसको इन्फेक्ट करेगा? When nematode infect <coughs> uh, tobacco plant, tobacco plant, siRNA enters into body, enters into its, its body. And siRNA is recognized by, कौन रिकॉग्नाइज कर लेगा इसको? It is recognized by RISC complex. और जो रिस्क कॉम्प्लेक्स है ये क्या होता है बच्चे? रिस्क होता है आरएनए इंड्यूस्ड साइलेंसिंग कॉम्प्लेक्स, ठीक है। ये क्या होता है? आरएनए इंड्यूस्ड साइलेंसिंग कॉम्प्लेक्स, ठीक है। जो रिस्क है वो रिमूव कर देगा सेंस स्ट्रैंड को, रिस्क रिमूव्स सेंस स्ट्रैंड, क्योंकि स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए के पास तो सेंस स्ट्रैंड भी है और एंटी सेंस स्ट्रैंड भी है। RISC remove sense strand and anti sense strand forms joined with, जो एंटी सेंस स्ट्रैंड है वो किसके साथ ज्वाइन कर लेगा? ज्वाइंड विद, किसके साथ ज्वाइन कर लेगा बच्चे? ये ज्वाइन कर लेगा किसके साथ? मैसेंजर आरएनए ऑफ निमेटोड। तो मैसेंजर आरएनए ऑफ निमेटोड के साथ ये क्या कर लेगा? ज्वाइन कर लेगा टू फॉर्म डबल स्ट्रैंडेड, क्या बनेगा बच्चे? To form double stranded RNA, double stranded RNA बन जाएगा। नाउ सिंगल, uh, जो stranded mRNA is now not free to form protein, protein नहीं बनाएगा तो इसका मतलब क्या है कि अब, अब जो निमेटोड है वो जिंदा नहीं रह पाएगा। तो RISC removes sense strand and anti sense strand joined with the messenger RNA of nematode to form double stranded RNA. <clears throat> Now double stranded RNA, double stranded, ये जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए है ये क्या कर पाएगा बच्चे? This double stranded RNA won't be able to produce, won't be able to produce protein, protein नहीं बन पाए, बना पाएगा। और ये वो प्रोटीन है बच्चे that is very very necessary for the biological activity of the nematode. तो ये पूरी की पूरी कहानी है आपकी, जो कि आपको I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये था <clears throat> आरएनए, मैसेंजर आरएनए के अंदर हमने कुछ इंटरफेरेंस कर दी, इसलिए हम इसको rna interference टेक्निक बोलते हैं। मैसेंजर आरएनए को साइलेंस कर दिया ताकि ये डबल स्ट्रैंडेड, <coughs> ताकि ये प्रोटीन ना बना पाए, ठीक है। इसको एंटी सेंस आरएनए टेक्निक भी बोलते हैं, मैसेंजर आरएनए साइलेंसिंग भी बोल सकते हैं। ये पूरी की पूरी कहानी है और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको आनी चाहिए, ये आपको आनी चाहिए। क्लियर है? ठीक है। अब देखो ये तो था एक, अ, ओके, कौन सा एग्जाम्पल हो गया था ये, फोर्थ हो गया था। एक छोटा सा और एग्जाम्पल बच्चे हम याद कर लेते हैं, देख लेते हैं। Fifth example, flavour saver tomato, ठीक है। फिर जो एप्लीकेशन है एग्रीकल्चर के अंदर Biotechnology की एप्लीकेशन खत्म हो जाएँगी। फ्लेवर सेवर टोमेटो, बच्चे एक जो नॉर्मल टोमेटो है ना, नॉर्मल टोमेटो जब राइप हो जाता है और जब इसको तोड़ के लेके आते हैं, ठीक है, फिर जब मार्केटिंग होती है तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, जिसकी वजह से जो टोमेटो है वो बहुत ज़्यादा ओवर राइप हो जाता है और बहुत जो टोमेटो है, जो टमाटर है, उसकी <coughs> जो शेल्फ लाइफ है वो कम हो जाएगी, पिलपिला सा हो जाएगा जिसको कोई नहीं खरीदेगा, ठीक है। तो उस अब क्या करते हैं, अब हम जो फ्लेवर सेवर टमाटर, जो भी टोमेटो है, ठीक है, यानी कि ये पहला जो प्रोडक्ट है जो कि मार्केट के अंदर अवेलेबल है, आप ये लिख सकते हो, it is the first transgenic, uh, modified crop लिख सकते हो that is available in the market, ठीक है। फ्लेवर सेवर टोमेटो होता क्या है बच्चे कि फ्लेवर सेवर टोमेटो यानी कि नॉर्मल जो टोमेटो की राइपनिंग के लिए एक एंजाइम रेस्पॉन्सिबल है, ठीक है। नॉर्मल, अगर मैं नॉर्मली बात करूँ तो normally enzyme polygalacturonase is responsible for is responsible for ripening of ripening of tomato, ठीक है। नॉर्मली जो टोमेटो की राइपनिंग के लिए पॉलीगैलेक्टुरोनेज एंजाइम रिस्पॉन्सिबल है। अब सेम rna interference टेक्निक का यूज करके हमने क्या किया, इस जो भी जीन, जो भी जीन इस एंजाइम के लिए रेस्पॉन्सिबल था, सिंथेसिस के लिए रेस्पॉन्सिबल था, जैसे सपोज कोई भी जीन है, पॉलीगैलेक्टुरोनेज एक एंजाइम है, ठीक है, जिसको कोई ना कोई जीन कोड कर रहा होगा। अब वो जीन है वो क्या बनाएगा, मैसेंजर आरएनए बनाएगा। मैसेंजर आरएनए से क्या बनेगा, ये एंजाइम बनेगा। तो हम मैसेंजर आरएनए को ही क्या कर देते हैं, फिर से साइलेंसिंग कर देते हैं मैसेंजर आरएनए की, ताकि पॉलीगैलेक्टुरोनेज एंजाइम की बनना क्या हो जाए बच्चे, बंद हो जाए, यानी कि बहुत आराम आराम से क्या होगा फिर जो राइपनिंग होगी टोमेटो की, ताकि अब जो मार्केट के अंदर जब ये बेचना है, जब मार्केट के अंदर टम-, टमाटर को जब सेल करेंगे तो इसका मतलब है वो ज्यादा पिलपिले नहीं हुए होंगे। क्यों? क्योंकि इसकी राइपनिंग को हमने क्या कर दिया, नेचुरली <clears throat> राइपनिंग को rna interference technique का यूज करके हमने इसकी राइपनिंग को डिले कर दिया है, ठीक है। तो एक नॉर्मली एक एंजाइम है polygalacturonase is responsible for the ripening of tomato, ठीक है। तो इसको जो कोई ना कोई, अ, जीन कोड करेगा, ठीक है, जीन कोड करेगा, जीन बनाएगा क्या, मैसेंजर आरएनए, ठीक है। और ये जो मैसेंजर आरएनए है अब ये क्या बनाएगा, प्रोटीन बनाएगा। प्रोटीन का मतलब है बच्चे यही एंजाइम, ठीक है। तो rna interference अब मैंने डिटेल के अंदर नहीं बताना क्योंकि I have already told you about rna interference technique. तो rna interference को क्या कर दिया है हमने, इसकी साइलेंसिंग करा दी है। साइलेंसिंग किसका यूज करके, using rna interference technique. rna interference technique का यूज करके इसकी साइलेंसिंग करा दी है, जिसकी वजह से जो टमाटर की अब राइपनिंग क्या हो जाएगी बच्चे, डिले हो जाएगी, ठीक है। <clears throat> जो रेस्टोर टेस्ट, टेस्ट अब वैसा का वैसा ही रहेगा, ऑलराइट, तो साइज इंक्रीज होगा, ऑलराइट, तो राइपनिंग डिले होगी, रेस्टोर टेस्ट एंड साइज क्या होगा, इंक्रीज होगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम क्या करते हैं, ये पॉलीगैलेक्टोरोनेज जो भी एंजाइम है जो कि रेस्पॉन्सिबल है राइपनिंग ऑफ टोमेटो, उसको हम बनने को रोक देते हैं natural, uh, by using rna interference technique, ठीक है। तो ये थी पूरी की पूरी कहानी। यहाँ पर हमने एप्लीकेशन देखी किसकी, Biotechnology के एग्रीकल्चर के अंदर। बीटी कॉटन पढ़ा हमने, golden rice पढ़ा हमने, अ, एंटीकोएगुलेंट हीरोडिन का बनने को देखा हमने, फिर देखा किस तरीके से पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट होता है बनाते हैं हम, और किस तरीके से फ्लेवर सेवर टोमेटो हमारा बनता है, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी कहानी थी। अब हम बात करते हैं अपनी एनसीईआरटी की, ठीक है। एनसीईआरटी की हम बात करते हैं पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट के बारे में। चलो देखो, pest resistant plant several nematode, बहुत सारे नीमेटोड है जो कि पैरासिटाइज करते हैं wide variety of plant and animals including human beings. Nematode है मेलोइडोगाइन इनकॉग्निशिया जो कि इन्फेक्ट करता है roots of tobacco plants and cause a great reduction in yield. A novel strategy was adopted to prevent this infestation, which was based on the RNA interference technique. ठीक है, RNA interference take place in all the eukaryotic. जो rna interference है वो हर एक यूकैरियोटिक सेल के अंदर होती है, एक नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म होता है इनके अंदर। दिस मेथड इन्वॉल्व्स, ये क्या करता है बच्चे, silencing of a specific messenger RNA due to the complementary double stranded RNA. जो भी, जो भी हमने मतलब प्रोटीन का बनने को रोका था, वो किस तरीके से रोका था, यानी कि डबल स्ट्रैंडेड आरएनए वहां पे बना था, ठीक है, that binds to prevent the translation नहीं होता था ऑफ द मैसेंजर आरएनए, यानी कि मैसेंजर आरएनए साइलेंसिंग भी बोलते हो। अब इसका जो सोर्स है वो क्या क्या हो सकता है, इसका सोर्स है मोबाइल जेनेटिक मटेरियल जिसको आप जंपिंग जीन्स बोल सकते हो, वो भी हो सकता है, या फिर टीआई प्लाज्मिड ऑफ एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन का भी हम यूज कर सकते हैं, या फिर RNA infection via RNA genome. तो इसका, अ, सोर्स कोई भी हो सकता है, यहाँ पे लिखा हुआ है source of this complementary RNA. इसका जो कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए का सोर्स क्या हो सकता है, ये कुछ भी हो सकता है, to form infection by virus by, uh, having RNA genome, ठीक है, मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट जिसको आप ट्रांसपोजोन या फिर जंपिंग जीन्स भी बोल सकते हैं, that replicate via an RNA intermediate, ठीक है। Using agrobacterium vectors nematode specific gene were, देखो एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर का यूज करके ये भी सोर्स है, तो टोटल तीन सोर्स हो गए आपके। एक पहला सोर्स ये हो गया, अ, <clears throat> infection by RNA via RNA, uh, having RNA genome, mobile genetic material. तीसरा ये using agrobacterium vectors nematode specific gene were introduced in host plant. The introduction of DNA किस तरीके से होएगा, ये प्रोड्यूस करे both sense as well as antisense RNA into the host cell. These two RNAs being complementary to each other formed a double-stranded RNA that initiated RNA interference technique and thus silencing the specific messenger RNA of the nematode. The consequences was that in parasitic could not survive in a transgenic host exper- <clears throat> expressing the specific interfering RNA. The transgenic plant therefore got itself protected from the parasite. ये पूरी की पूरी कहानी है, जैसा कि ये नॉर्मल है और यहाँ पे क्या हो गया बच्चे, <clears throat> जो रूट्स है वो क्या हो गई है, इन्फेक्ट हो गई है, जैसे कि ये रूट नॉट डिजीज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी क्या है आपकी rna interference टेक्निक है, ठीक है। <coughs> ऑलराइट, चलो अब हम बात करते हैं किसकी, अब हम बात करते हैं कुछ क्वेश्चंस की। तो ये पहला जो क्वेश्चन है बच्चे वो रहेगा आपका होमवर्क, ठीक है। पहला ही क्वेश्चन, क्योंकि बाद में मैं सारे के सारे क्वेश्चन धड़ल्ले से करा देती हूँ, मेरे कुछ को खुद को नहीं पता चलता। ऑलराइट, तो ये है पहला आपका <clears throat> क्या है, ये आपका है होमवर्क, ठीक है। RNA interference is a mechanism to silence gene with the help of, ये आपका डीएनए वाले तो होंगे ही नहीं, ये तो आपका कैंसिल ही हो जाएगा। पहले दो में आप देख लेना क्या है, ये मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट चलो, which of the tobacco plant is, uh, tobacco plant is infected by the Meloidogyne incognita? कौन सा प्लांट, यानी कि सीधी सी बात है <clears throat> डिजीज ही बता रही है, रूट नॉट डिजीज। तो रूट नॉट डिजीज हो रही है तो इसका मतलब टोबैको का कौन सा पार्ट इन्फेक्ट होगा? रूट। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number C is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट है आपका to protect the tobacco plant against Meloidogyne incognita using RNA interference, nematode specific gene were introduced in the plant. देखो निमेटोड स्पेसिफिक जीन इंट्रोड्यूस करना है प्लांट यानी कि होस्ट सेल के अंदर, वो इस तरीके से हो सकता है कि वो सेंस और as well as anti sense strand दोनों बनाए। तो हम किसका यूज करते हैं? TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens. ठीक है, करेक्ट आंसर है तो option number D is the correct answer. चलो, golden rice is genetically modified crop plant where the incorporated gene is meant for the biosynthesis of golden rice. यानी कि गोल्डन हम क्यों बोलते हैं? क्योंकि रिच इन बीटा कैरोटीन, और बीटा कैरोटीन क्या है? प्रीकर्सर है। किसका प्रीकर्सर है? विटामिन ए का। तो इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number D is the correct answer. ठीक है, चलो rna interference इन्वॉल्व, जो rna interference है वो क्या इन्वॉल्व करती है? Synthesis of complementary DNA and RNA using reverse transcriptase, silencing of specific messenger RNA, RNA due to complementary RNA, interference of RNA in synthesis of DNA, या फिर synthesis of messenger RNA from DNA। यानी कि ये silencing of specific messenger RNA due to its complementary RNA। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या आएगा आपका? Option number B is the correct answer. ठीक है, चलो अब हम बात करते हैं <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन की। The process of DNA interference has been used in development of plant resistant to, जो rna interference का हम किससे बताया था अभी? निमेटोड से, तो हमें बचाव बताया था अभी। ठीक है, मिलोइडोगाइन इनकॉग्निशिया नाम याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। RNA interference is essential for, RNA interference किसके लिए जरूरी है? RNA interference is a natural defence mechanism on all the eukaryotes. तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? Option number B is the correct answer. ठीक है, and the last question I guess, if you have inserted BT toxin gene in plant, it does not need, and again it's homework. ये है आपका फर्स्ट क्लास का होमवर्क। ठीक है, मेरे को कमेंट बॉक्स में होमवर्क के आंसर बिल्कुल भी नहीं मिलते हैं और आई एम वेरी डिसअपॉइंट। तो आपको जरूर से बताना है कि फर्स्ट और लास्ट जो क्वेश्चन है उसका आंसर क्या होगा। ठीक है, बीटी जो टॉक्सिन है ये हमने बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ा है, क्वेश्चंस भी हमने इससे रिलेटेड किए। ठीक है, तो नेक्स्ट हम क्लास में करेंगे और शायद मेरा गला और अच्छा हो जाएगा। ठीक है, टाइम के साथ। तो <clears throat> नेक्स्ट क्लास जो होगी उसके अंदर हम Biotechnology की एप्लीकेशन देखेंगे मेडिसिन के अंदर। तब तक अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you so much, take care.